Peppered का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Peppered का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो एडजेक्टिव के रूप में उसे Peppered कह सकते हैं जिसे पेपर किया गया हो, यानी कि जिसे काली मिर्च लगाई गई हो या जिसे भर दिया गया हो या बरसाया गया हो, उसे हम Peppered कह सकते हैं। इसके अलावा Peppered जो है वो पेपर का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल भी होता है, यानी कि पेपर की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Peppered. और पेपर का अर्थ होता है मिर्च लगाना, छितराना, बिखेरना, गाली देना, बौछार करना, गुस्सा करना, भरा होना, कठोर दंड देना, बरसना या डालना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि चंद्रमा की सतह गड्ढों से भरी हुई है तो आप कहेंगे the surface of the moon is peppered with craters. The surface of the moon is peppered with craters. या अगर आप ये कहना चाहें कि पत्र विस्मयादि बोधक चिन्हों से भरा हुआ था तो आप कहेंगे the letter was peppered with exclamation marks. The letter was peppered with exclamation mark. या अगर आप ये कहना चाहें कि जजों ने वकीलों पर सवालों की बौछार लगा दी तो आप कहेंगे the justices peppered the attorneys with questions.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।